हलो फ्रेंट्स, फ्रेंट्स मैं सोहानी, फिर से हाजिर हूँ बहुत जल्दी, कल मेरी बात हुई थी आप लोगों से, कि मैं ओमान जा रही हूँ, बर अनपॉर्चुनेटली, या फॉर्चुनेटली, श्याद मुझे वीडियो बनाना था, इसलिए, मैं स्चिल ओमान नहीं प अगली फ्लाइट, बहुत कोशिश की, भरपूर कोशिश है की, हम लोगों ने अखेर में नहीं पॉच पाए, मैं और दो और पैसेंजर और मेरा बीटा, यानि कि हम चार पैसेंजर्स जो है, पैसेंजर्स जो है, वो छूट गए, फ्लाइट चली गई, हमारे लिए नहीं र कोश्रूम यानि कि सबसे पीछे वाली दीती और बहार निकलते निकलते कोवीट की वजhinे से सारे पैसंजर्स, सीट बाइसीट निकलते हैं, तो ऐसे निकलते निकलते हैं, जब हम लोग लगों आप जानते हैं कितने गेट कितने दूर होते हैं तो करीब 2,5 km भागे हम लोग और तिलचस्प सी चीजें हुई भागे भागे भागते हुए जब हम बिल्कुल उस गेट पे पहुचे तब वहां के क्रू मेंबर्स ने हमें कहा कि आपकी फ्लाइट जा चुकी है तो भाइए सुनके जो होना है न वही हुआ मेरा बीपी बड़े हैं सब लोग टेंशन में आगे और जो है काफी शाउट किया हम लोगों ने दो और पैसेंजर एक तुबई के हैं और दूसरे खुद जो आए हैं दमाम से यहां मसकत के लिए न अला कि मैं जादा नहीं जानती पर अब जब कि हम तीनों फसे हुए पैसेंजर से हैं तो आफस में थोड़ी बहुत बात होती है टाइमिंग को लेकर कि कब निकलना है कैसे निकलना है और हम में से 2 के PCR टेस्ट जो है वो एक्सपार हो रहे हैं तो हमारा PCR लास नाइट किया फिर से यह अच्छी बात है गल्फेयर की थैंक्स टू गल्फेयर की उन्होंने हमें कोपरेट किया बहुत अच्छे से ट्रीट किया और इमीडियर जो है मुझे मेडिकेशन भी दिया गया हालांकि मेरी थोड़ा सा बीपी का वो गया था शाउट हुआ और मैं बहुत आपके कोई फ्लाइट नहीं है तो भाई फॉर्थ को हम लोग लेंडिंग है और सेविं तक कोई फ्लाइट नहीं है तो आप सोच रखते हैं बेटे के साथ ही में तो थोड़ा सा उन लोगों को मुझ पे यूनो मर्सी हुआ किया जाए इस पे और उन लोगों को ने पूचा कि क्या किया जाए आप लोगों के साथ यहां तो आप दुबई जाए दुबारा मैं एक पस विज़ा नहीं है दुबई का आप लोग सारा बे कीजिए मैं जाने को तेयार हूं लेकिन उफर मेरी फैमिली है बेटे का स्कूल स्टार्ट होने आप इस्टे मोगों तो कि के से नहीं निकले थे तो ठंड थी बहुत जादा इन्होंने फिर भी इतना कोशिश किया कोविट की वज़े से सब जगा सत्यास हो चुकी है तो इन लोगों को भी हम दोश नहीं दे सकते पर इन लोगों को नहीं जतना बेस्ट है वो किया और और अवरों हमें बहुत हैं सब कुछ अपनी ऐसलिटीज हमें अच्छे से प्रोवाइट कर रहे हैं तो ठैंक्स टो गर्फियर अब हमारा साथ दे रहे हैं और अब हमारी जो नेक्स फ्लाइट है वह भी डिरेक्ट को मानकी नहीं है हमारी प्लाइट है बीस मिनिट की यहां से साओधी यानि कि साओ नहीं है वहां PCR कितना वैलेड है बच्चे के लिए है क्या सब कुछ चेक किया मैंने तो ठीक है भाई अभी हम एक घंटे में निकलेंगे फ्लाइट वो बीस मिनिट की है यहां से दमाम बहुत करीब है बहरीन से और दिन में मैं थोड़ा सा गई थी बहरीन एरपोर्ट को कैप कि ड्रो जीता है तो भाई बहुत अच्छी रही यह पूरी जर्णी थोड़ा डिले हो गया हम घर पहुशते पहुशते तो अब कर्प कुछ भी नहीं सकते हैं घर तो जाना ही है सब को जाना है सब लोग बेट कर रहे हैं तो भाई करना क्या है थोड़ा सा वेट और दमाम स एक देक्रो मेंबर साम पूरा कि अगर और क dopamine सिदांग और क ख्रूम की आगे हमारी डश एर्लाइन की आरइनका है उस ए्र एपिट में हमें बिठाएंगे और आगे ले जाएंगे मुसक अपसो कि कुछ मरसी और हो जाय रो अर में सिदा घर चानने दिया जाए तो तो भाई कि जितने भी मैंने वीडियो बनाए हैं जो कैप्चर किये हैं इस बहरीन एरपोर्ट को जो मैंने कैप्चर किया है वो मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी और उसके बात की वीडियो में दिखाऊंगी अगर मुझे टाइम मिला तो या मेरे हाथ मेरे बस मेरा तो तो मै तो मैं दमाम एरपोर्ट को भी ज़रूर कैप्चर करूँगी, पर अगर हमें उन्होंने अलाउ किया एंटर करने के लिए तो, और अगर उन्होंने हमें वाया वाया एंटर्माली वेस्ट से, एक फ्लाइट से दूसरी फ्लाइट में भेज दिया, तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं दिखा पाऊंगी आपको, but I will try my best, कि मैं जितना हो सा कि आप लोगों को इन्फोमेशन्स दूँ, अलगलिग जगहों कि महां क्या है, क्या नहीं है, तो भाई एक यूटूबर होने के नाते, और कई सारी चीज़ें जब हम नहीं देखते हैं, तो उनको कैसे कैप्चर किया जाए, वो मैं आप लोगों को ज़रूर बता हूँ, ठीक है, तो भाई, दुबई से हमारे जड़नी कल की स्टार्ट हुई है, लेकिन स्टिल हम लोग ओमान नहीं पहुचे हैं, जब कि बाई रोड फाई हावर्स का है, ओमान दुबई से, और बाई फ्लाइट है, 45 मिनिट्स, जी हाँ, डॉमेस्टिक की तरह 45 मिनिट्स ही होता है, हाला कि कंट्री अलग है, बट हमें मोरें 24 आर्स, सो चुके हैं, कल शाम के 5 बजे से हम लोग घर से निकलें, आज शाम के 5 बजे हम लोग यहां से जाएंगे, और आज रात को करीब 12 बजे, इंशालला हम लोग पहुचे गे, तो बसा दुआ हैं किजिए, सब के लिए हमारे लिए की टाइम पे गर पहुचें यार, और मुझे होटल के रंटाइन ना दिया जाए, अगर मुझे नहीं जिया किया तो मैं इम्मीडियेट वीडियो गनाऊँगी, और दिया भी गया तो क्या कर सकते हैं, हर आल में जीना है, यह बहुत बढ़िया सा रेस्टोरेंट लाउंज है फैलकन गोल्ड लाउंज है एयर गल्फ का, गल्फ एयर का सरी और पहरीन एयपोर्ट भी स्ट्वीट सिंपल पूर्ट प्यारा सा है, उसे भी देखिए, और आगे की जन्डी मेरे साथ बने रही है, तब तक के लिए स्वहानी आप लोगों के साथ ही रहे कि जाएंगी तहीं नहीं भाई, और भाई मुझे कॉफी के साथ थुड़ी हलकी सी भूख लगी थी, तो मैंने कहा उनको की मुझे लाइट कुछ स्नेक्स दिया जाएं, तो आपो अपनी साथ से अपनी स्पैशलिटी, कुछ बोला उनोंने की मैं यहां यहां स्विशल वेज सेंडविच है, तो वो औलिवस के साथ मेरे हमेशा से पेर रहे हैं, तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ और इंजय करती हूँ, तक के लिए आप लाइक किजिए, शेयर किजिए, सब्स्राइब किजिए, दिल खोल के, और देखिए इस वीडियो को और इंफोर्मेशन लिगजिए, कभ कहां कैसे हम लोग कभी भी ट्रावलिंग में जाते हैं तो बहुत रप्रेशन के साथ जाना चाहिए, सोचते तो हैं कि एक आद गुंटे में बहुच जाएंगे, पर कहीं भी हम लोग फस सकते हैं इस तरह से पोल्ट के दोरान, कभी हमारी फ्लाइट मिस हो सकती हैं कभी कुछ प्रॉबलम कभी टेक्निकल इशूज आते हैं फ्लाइट में तो कही न कहीं हम लोग रूख सकते हैं क्योंकि कल क्या होगा यह हमें नहीं पता, तो मेरा भी यह था हाला कि मैंने तयारी से निकलती हू हमेशा, बेटे की और मेरी जो हैंट्रेसे समने अलग से रखी थी, टूथब्रश और स्लीपोर्जी इस अब रखे थे तो हमें बहुत काम आये लांच में, क्योंकि 24 गंटे से जादा बेटना होता है, तो आप continue sports shoes में नहीं बेट सकते हो, तो यह वह बहुत सारी चोटी चोटी चीजों का ध्यान रखना चाहिए हमें ट्रेवलिंग में क्या कब हो जाए, nobody knows, तो बहुत सारे enjoy किया हमने, मैने और मेरे बेटे ने, मेरे husband को बहुत मिस्किया, हम उने भेज रहे थे dishes, खा रहे थे तब दो, क्या कर सकते हैं, anyways, take care, दुआओं में याद रखिये, और मस्त रहिए, खुश रहिए, और मेरे चैनल को सुब्स्राइब कीजिए, thank you so much.